नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है एक और नए video में। फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप hiwatch pro app को यूज करके अपने स्मार्ट वॉच में wallpaper को कैसे चेंज कर सकते हैं और अपना photo कैसे लगा सकते हैं, ठीक है, hiwatch pro app से। तो आज के इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं, क्योंकि फ्रेंड्स hiwatch pro app में जो कस्टम डायल का जो ऑप्शन था वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, वो मिसिंग है। तो कैसे आपको photo लगाना है आपको इस video में बताने वाला हूं, तो video को last तक जरूर देखिएगा और video pasand aaye तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे hiwatch pro app को ओपन किया है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे सेट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे मेरा T900 ultra smart watch है, यहाँ पे कनेक्टेड शो कर रहा है। तो सबसे पहले आपको connect कर लेना है। Connect कैसे करना है उस video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके देख लीजिएगा। सारे फीचर्स मैंने कवर किए हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डायल सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स डायल मैनेजमेंट आपका जो है वो खुल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे जो कस्टम डायल का ऑप्शन शो कर रहा था वो अभी नहीं कर रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे यूरोपियन कप का ऑप्शन शो कर रहा है, तो यहीं से आपका wallpaper लगने वाला है। यहाँ पे आप देखिए कहीं पे भी नहीं शो कर रहा है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, तीन wallpaper शो कर रहे हैं। अगर आपको ज्यादा wallpaper शो करवाना है तो यहाँ पे एरो का निशान दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सारे शो हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें से आपको कोई सा भी एक सेलेक्ट कर लेना है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये शो हो जाएगा और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ऑप्शन मिल जाता है इमेज सेलेक्ट करने का, ठीक है, अपना photo सेलेक्ट करने का। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे photo और वीडियोस को अलाउ करने के लिए बोलेगा तो आपको अलाउ कर देना है। अलाउ कर देने के बाद फ्रेंड्स आपकी गैलरी खुल जाएगी और आप कोई सा भी photo अपनी गैलरी में से लगा सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे इस photo को लगाने वाला हूँ, तो photo पे क्लिक करेंगे और photo यहाँ पे बड़े साइज में खुल जाएगी। तो आप कुछ इस तरीके से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सही पे टिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आपका टाइम फेस पे शो कर रहा है तो आप साइड में कर सकते हैं, नीचे कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से यहाँ से। उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे गॉट it का ऑप्शन आ जाता है। अगर नहीं आता है तो फिर से आपको क्लिक करना है और देखिए यहाँ पे गॉट it का ऑप्शन आ गया है। तो सिंपली इस पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे डायल इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा और जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा हमारा photo हमारे स्मार्ट वॉच में लग जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अपडेट सक्सेसफुली हो गई है और हमारा photo हमारे स्मार्ट वॉच में कुछ इस तरीके से यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप भी अपना photo लगा सकते हैं। इसके बाद भी अगर कोई आपको प्रॉब्लम आ रही है किसी भी स्मार्ट वॉच में तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।